Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि आप अपने लहंगे या साड़ी के दुपट्टे को पिनअप करते हुए किस तरह से सर पर पल्लू रख सकते हैं बहुत ही आसानी से। आपको अपने दुपट्टे को के जो बॉर्डर हैं या फिर नहीं भी हैं, तो जो भी जैसे भी आपका dupatta है उसके अकॉर्डिंग आप अपने दुपट्टे को इस तरह से, देखिए मेरे पास बॉर्डर है तो मैंने दोनों बॉर्डर को अटैच करते हुए नीचे से पिन कर लिया ताकि ये एक एक जगह से दूसरी जगह मूव ना हो और इसको सेट करने में बड़ा ही आसान हो जाता है। जब हम शोल्डर पर इसको पिन अप करते हैं तो जैसे हम पिन अप करते हैं तो वो बार बार गिरता नहीं है। तो इस तरह से पिन अप करने के बाद इस तरह से ये लुक आएगा इसका। ये देखिए इसका लुक ये इस तरह से होगा और आप इसको किसी भी शोल्डर पर लेफ़्ट राइट जिस तरह से भी आप रखना चाहें उस तरह से रख सकते हैं। ये देखिए इस तरह से रखने के बाद एक नीचे का जो पोर्शन होता है उसको पीछे से घुमाते हुए लाना है और जितना भी आपको कंफर्टेबल लगता हो, टाइट लूज जिस तरह से भी रखना हो, आगे से आगे की साइड रखते हुए इसको पिन से अटैच कर सकते हैं। मैंने इसको बिना पिन के अटैच किया यहाँ पर इस तरह से अपने लहंगे के अंदर हल्का सा पुश किया अंदर की साइड और ये इस तरह से टक हो गया। बहुत ही इजीली हो गया। देखिए आपको सिर्फ क्या करना पड़ा कि आपको पिन लगानी पड़ी और ये मैंने यहाँ पर शोल्डर पर पिन लगाकर इसको दो पिन मैंने लगाई सिर्फ यहाँ पर और ये आपका dupatta, लहंगे का dupatta जो है रेडी हो गया बिल्कुल। और बिल्कुल झंझट नहीं हुई इस तरह से बार बार नीचे है, छोटा है, बड़ा है, आगे से निकल रहा है, पीछे से निकल रहा है। ये देखिए इस तरह से दोनों तरफ से मैंने पिन लगा के अटैच कर लिया और जो नीचे वाला पोर्शन जो उठाते हुए मैंने इसको सर पर रखा है। और ये जो मैंने लेफ़्ट राइट में थोड़ा लूज़ छोड़ा है, ये इसलिए लूज़ छोड़ा है क्योंकि जब हम अपना हेड मूव करते हैं तो अगर इसको बिल्कुल टाइट पुल करके आप अपने हेड पर रखेंगे तो ये आपको जैसे आपके बालों को भी ख़राब करता है, बाल हिलते हैं और बाल आगे की तरफ ज़्यादा आते हैं। थोड़ा लूज़ रहेगा तो आपको आपके हेड को मूवमेंट करने में, आपको सिर को हिलाने में कोई दिक्कत नहीं होगी। दूसरा तरीका है कि ये देखिए ये था आपका आगे का पूरा कवरअप दे रहा था और दूसरे में आपका सेकंड हैंड जो वो भी एकदम फ्री हो जाएगा। इस तरह से दोनों बॉर्डर को अटैच करते हुए मैंने नीचे की साइड पिन लगा लिया और दूसरा दूसरी तरफ ऊपर की साइड शोल्डर में पिन लगा लिया। इससे क्या है कि आपके दोनों हैंड फ्री हो गए और आपका दूसरा लुक इस तरह से रेडी हो गया। दो लुक मैंने आपको बताया है कि आप दुपट्टे को किस तरह से सर पर रख सकते हैं। ये देखिए पीछे से बहुत ही अच्छा लुक है और आपका हेड बिल्कुल एकदम फ्री है और निकल नहीं रहा, सिर्फ पीछे मैंने एक जुड़े में पिन लगाई है। इस तरह से रेडी हो गया आपका dupatta.